गुफाओ के बारे में हमारी दादी नानी कई कहानिया सुनाती थी जदातर गुफाओ की कहानी हमें इसलिए सुनाई जाती थी ताकि हम दर जाएं और जल्दी से सो जाएं लेकिन यह भी एक सच्चाई है कि कहानिया ऐसे नहीं बनती हर कहानी के कुछ किरदार होते हैं कुछ न कुछ उनका अस्तेतु होता है तभी उन कहानियों की चर्चा होती है वैसे तो दुनिया में कई रहसमें गुफाएं हैं लेकिन हम आपको आज बेहार के एक ऐसे गुफा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका कोई छोर नहीं है उस गुफा के अंदर जाने पर वैत्ती चलता जाता है लेकिन चलने का सफर खत्मी नहीं होता पहार के रहतास जिले में मौजूद कैमूर की पहाड़ियां जितनी पुरानी है उतनी ही रहसमें भी इस पहाड़ी पर भगवान शिव का एक मंदिर है ऐसी मानिता है कि यह मंदिर बहुत पुरानी है इस मंदिर का शिवलंग तभी दिखता है जब आप गुफा के अंदर जाते हैं इसकी खासियत है कि इसका अंतिम छोर दिखता ही नहीं है शिव मंदिर के पुजारी का कहना है कि यह गुफा भगवान शिव ने बनाया है इस गुफा का कोई अंत नहीं है गुफा अंदर से काफी डरावनी है जदातर समय यहां अंधेरा ही अंधेरा रहता है इस गुफा को लेकर एक धारना यह भी है कि यही पर भगवान शिव न झाल झाल झाल